दोस्तों कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। रिसेंटली वो एक मुझे कमेंट आया था कि ddfreedishrepair के setup box को 12 वोल्ट से ऑपरेट करने वाला कैसे बनाएं। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। अगर आप भी ऐसे ही Rechargeable box बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को देख लेना। इसके लिए क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी मैं आपको बताता हूँ और दो मेथड बताऊँगा जिससे आप आसानी से ये चीज़ें ख़रीद के बना सकते हैं। आ, पहला मेथड है कि आप जो है इस टाइप की सप्लाई से जो है आप मैनेज कर सकते हैं, और दूसरा है Bms Module के द्वारा। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर आपको आ, बैटरी बनाना सिखाते हैं, क्योंकि हम इसे 12 वोल्ट से ऑपरेट करेंगे तो 12 वोल्ट की हमें बैटरी बनानी पड़ेगी। तो सबसे पहले आपको मैं एक डायग्राम बना के दिखा देता हूँ बैटरी आपने कैसे कनेक्ट करनी है। तीन बैटरी इस तरीके से लेनी है आपने, एक दो तीन, ये तीन बैटरी हो गई। ये प्लस साइड, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस, प्लस, ये माइनस, इस तरीके से आपने रखना है पोजीशन में। यहाँ से आपका प्लस आउटपुट होगा और ये इधर कनेक्ट हो जाएगा, ये इधर कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ से आपका माइनस निकल जाएगा। ठीक है, ये माइनस यहाँ से निकल जाएगा। एक बैटरी होती है हमारी 3.7 वोल्ट की, अगर फुल चार्ज करें तो 4 वोल्ट के समथिंग की होती है। चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, बारह वोल्ट की ये बैटरी आपकी बन गई। प्लस रहेगा, इस तरीके से सीरीज में आएगा, माइनस हो जाएगा। तो इस तरीके से बैटरी मैंने बना के रखी हुई है। ठीक है, आ, ये रहा इसका माइनस वाला साइड और ये रहा प्लस वाला साइड। बैटरी अभी मुझे नहीं पता कितने वोल्ट की है अभी, ये सॉरी कितना चार्ज है, अभी देखते हैं कितना ये शो करता है। यानी कि फुल चार्ज रहेगा तो ये 12 वोल्ट के करीब शो करेगा। अभी फुल चार्ज नहीं है, 1098 यानी कि 11 वोल्ट के, एक सेकंड सही से दिखाऊँ, ग्यारह वोल्ट के समथिंग इसके अंदर चार्ज है अभी, तो चलेगा बिल्कुल। इसको रखते हैं साइड पे। अब यहाँ पर हमने करना क्या है, अगर Bms Module के साथ में इसको हमने बनाना है तो यहाँ पर देख लें, आ, इस टाइप से एक Bms Module आएगा और वहाँ पर इसे कनेक्शन हमने करने हैं। यहाँ पर Bms को समझेंगे थोड़ा सा। इन सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बैटरी की अगर बैटरी रहेगी तो बैटरी की भी दे दूंगा। Bms को समझेंगे हम थोड़ा सा। यहाँ पर देखिए Bms में थ्री एस Bms लेंगे क्योंकि ये तीन सेल वाला है, थ्री एस Bms। ठीक है, <clears throat> यहाँ पर अब देखिए ये लिखा जीरो वोल्ट, ये लिखा फोर पॉइंट टू वोल्ट, ये लिखा एट वोल्ट और ये लिखा ट्वेल्व पॉइंट सिक्स वोल्ट। यहाँ पर आपने वायर कनेक्ट करनी है। जीरो वोल्ट पे आपने रखना है ये ब्लैक वायर को, जो कि हमारी ग्राउंड रहेगी। जीरो वोल्ट पे इसको कनेक्ट करना है और एक को आपने कनेक्ट करना है फोर पॉइंट टू वोल्ट जहाँ पे लिखा उसको कनेक्ट इस तरीके से करना है और एक वायर को कनेक्ट करना है एट पॉइंट फोर वोल्ट पे और एक वायर को कनेक्ट करना है आपने 12.6 वोल्ट पे। सभी पॉइंट पे एक एक वायर कनेक्ट करनी है, बस जीरो वोल्ट पे आपने ब्लैक वायर को कनेक्ट करना होगा क्योंकि वो हमारी ग्राउंड की है। तो यहाँ पर हमने 12.6 वोल्ट पे भी एक वायर को इस तरीके से कनेक्ट करना होगा। बस ये कनेक्ट हो गई। लगभग यहाँ पर सभी वायर को हमने कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर इस तरीके से जो ज़ीरो वोल्ट है, यहाँ पर जहाँ पे ज़ीरो वोल्ट लिखा है वहाँ पर हमने ग्राउंड को, यानी कि ये नेगेटिव, जहाँ पर बैटरी का नेगेटिव सिरा आ रहा है, 12 वोल्ट बैटरी का नेगेटिव सिरा आ रहा है, यानी कि ये वाला सिरा, इस पर हमने ज़ीरो वोल्ट को इस तरीके से कनेक्ट करना होगा, ऐसे करके ये हो गया कनेक्ट। अब ध्यान से देखिए सारे कनेक्शन कैसे होने, आप ध्यान से यहाँ पर देखिएगा। अब यहाँ पर है 4.2 वोल्ट, 4.2 वोल्ट है तो इस बैटरी के, ये बैटरी हमारी, एक बैटरी हमारी 4.2 वोल्ट मैक्सिमम की होती है, तो इस बैटरी के सबसे पहली वाली बैटरी के यहाँ पर इसको कनेक्ट कर लेंगे। यानी कि आ, सबसे बढ़िया मेथड आपको और बता देता हूँ, जहाँ पर 4.2 वोल्ट आ रहा है वहाँ पर वो 4.2 वोल्ट वाली वायर को हमने कनेक्ट कर लेना होगा। इसको हमने रखना है ग्राउंड पे, जिस बैटरी में 4.2 वोल्ट आ रहा है वहाँ पर कनेक्ट करना होगा। ये देखिए जैसे कि यहाँ पर अगर बैटरी फुल होगी तब जाके 4.2 वोल्ट बताएगा। अभी तो एक बैटरी में यहाँ पर 3.8 वोल्ट आ रहा है, तो इधर पे हमने 4.2 वोल्ट वाला वायर को इस बैटरी के पास में लगाना, पहली वाली बैटरी सीरीज में चलना है, पहले वाले में हमने इस वायर को 4.2 वाले वायर को लगा लेना है। अगर वीडियो आपको लंबी लग रही है या फिर आप बोर हो रहे हो तो वीडियो छोड़ सकते हैं, अगर सीख नहीं पाए तो फिर ये वीडियो आपकी किसी काम की नहीं है। तो 4.2 वाला वायर हमने पहली बैटरी में इधर प्लस में कनेक्ट कर लिया है। अब आप यहाँ पर दूसरी वाली वायर यानी कि 8.4 वोल्ट वाली दूसरी बैटरी के पॉजिटिव पे आपने लगानी है, इस तरीके से दूसरी बैटरी के पॉजिटिव पे लगानी है। सभी प्लस ये वाली वायर को ना सभी बैटरी के हमने पॉजिटिव पॉजिटिव पे लगाते हुए चलना है। अब यहाँ पर तीसरी वाली रेड कलर की वायर यानी कि 12.6 वोल्ट जहाँ पे लिखा है वो तीसरी बैटरी के पॉजिटिव में करना है। यानी कि ज़ीरो वाली को आपने सबसे जहाँ पे बैटरी का नेगेटिव आ रहा है यानी कि यहाँ पर बैटरी का जो नेगेटिव आ रहा है वहाँ पर आपने जीरो कनेक्ट करना है। बाकी सभी बैटरी के पॉजिटिव पॉजिटिव पे आपने सीरियल वाइज चलना है। यहाँ पर थ्री पॉइंट सॉरी यहाँ पर फोर पॉइंट टू वोल्ट, यहाँ पर एट पॉइंट फोर वोल्ट और यहाँ पर पॉजिटिव में ट्वेल्व पॉइंट सिक्स वोल्ट, इस तरीके से आपने कनेक्शन करते हुए चलना है। इसकी बारी है, इसको हम कर देते हैं यहाँ पर कनेक्ट। बस ये कनेक्शन हमारे हो चुके हैं फाइनल। अब हम बीएमएस पे हम वोल्टेज चेक करेंगे। ये जानना ज़रूरी है क्योंकि हमें अभी यहाँ पर 12 वोल्ट का सिस्टम तैयार करना है। ये देखिए यहाँ पर 3.8 वोल्ट मिला है, यहाँ पर 8.4 वोल्ट मिलना चाहिए, बट बैटरी हमारी कम चार्ज है तो यहाँ पर 7.2 अभी मिल रहा है। फुल चार्ज होने पे दिखा देगा और 12.6 वोल्ट हमें यहाँ पर मिलना चाहिए, बट अभी चार्ज फुल नहीं है तो ये 10.8 बताएगा। अब इसे चार्ज करने के लिए इन बैटरीज को इस तरीके का आपको ये एक सॉकेट चाहिए, ठीक है। इस सॉकेट, इस टाइप का सॉकेट ले लेके लेके आप रख लेंगे। उसका जो प्लस माइनस पॉइंट रहता है वो आप इधर प्लस माइनस से जोड़ देंगे और उसके बाद जब 12 वोल्ट का इसमें अडोप्टर लगाएंगे तो बैटरी चार्ज होने लगेगी। तो ये रहा हमारा बैटरी को चार्ज करने के लिए पूरा मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं इससे हम setup box कैसे चला सकते हैं। आ, ये एक सेकेंड, ये वायर टूट गई, इसको मैं पहले से पहले सोल्डरिंग मार देता हूँ सही से। अब ये सप्लाई है, सॉरी कार्ड है हमारा। कार्ड में हमारी थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट और 12 वोल्ट के दो पॉइंट हैं और 22 वोल्ट के तीसरा पॉइंट है। यहाँ पर 3.3 और 12 वोल्ट अगर आप दे देंगे तो ये कार्ड हमारा चल जाता है, बहुत ही आसान तरीके से चल जाता है। आ, इसमें हम एक चीज़ और ऐड करेंगे। देखिए हम 22 वोल्ट भी बनाने के लिए इस सप्लाई का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर इस सप्लाई में जो है ना हमारा बस यहाँ से इसके थ्रू हम इधर पे 12 वोल्ट देंगे और ये सप्लाई हमारी चालू हो जाएगी और 3 वोल्ट बनाएगी। सबसे सिंपल है, ये सप्लाई का होना काफ़ी ज़रूरी है। अगर नहीं करना चाहते हैं तो एक चीज़, एक काम कर लीजिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले वही आपको समझा देता हूँ। ये पूरा, ये हमारी बैटरी बन के अलग से तैयार हो गई है और ये रहा हमारा एक प्लग, और सिस्टमेटिक ढंग से आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से आप इसको इंसर्ट करेंगे और इस तरफ के तीन वायर, इस तरफ के तीन वायर आप ले लेंगे, बाकी उधर के तीन वायर आप काट लेंगे। और इस तरफ के तीन वायर यानी इस कैपेसिटी के जस्ट बगल के तीन वायर, फर्स्ट वाली 3.3 वोल्ट, बीच की ग्राउंड, सबसे लास्ट ये वाली तीसरे नंबर की हमारी 12 वोल्ट। आ, इसको उठा के आप 12 वोल्ट पे दे दीजिए, इधर पे 12 वोल्ट पे दे दीजिए इस तरीके से, ठीक है। और इसको दे दीजिए आप जीरो पे, ग्राउंड पे, और इसको दे दीजिए आप 3.3 वोल्ट पे, यानी कि 4.2 का जो पॉइंट दिख रहा है उस पर दे दीजिए। हमारा जो है ये कार्ड चल पड़ेगा और सामने देखिए ऑन हो गया है, ये 12 वोल्ट से चलने लग गया है। सामने देखेंगे ऑन होने ऑन होने इसको देते हैं। ये, ये पहला वाला इसमें चैनल चल रहा है, दूसरा तीसरा जो भी है इसमें चलने लगेगा। एक तो ये रहा हमारा मेथड इसको चलाने का। और इसको ऑन ऑफ कैसे करवाएंगे, एक स्विच आप जीरो वोल्ट पे दे दीजिए, जीरो वोल्ट पे आप स्विच देंगे, एक स्विच लगाएंगे ना इस तरीके से, यहाँ पर एक स्विच दे देंगे इस तरीके से ऑन होने लगेगा। और जब आप स्विच ऑन करेंगे तो ऑन होने लगेगा, जो आप स्विच ऑफ करेंगे तो ऑफ होने लगेगा इस तरीके से। ये देखिए आपने स्विच ऑन किया तो ऑन हो गया, स्विच ऑफ किया तो ऑफ हो गया। इस तरीके से स्विच डाल देंगे। इसके लिए आपको थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ। इस टाइप का बॉक्स बनाइए, ठीक है। यहाँ पर कार्ड लगा हुआ है, यहाँ पर इसकी डिस्प्ले लगी हुई है और यहाँ पर ये सॉकेट लगा हुआ है। ये सॉकेट का जो है ना इस्तेमाल आप इसको चार्ज करने में करेंगे। इस सॉकेट जो प्लस माइनस निकल रही है इसके आप प्लस माइनस में यहाँ पे दे देंगे। और एक स्विच लगा हुआ है, ये स्विच का इस्तेमाल इस कार्ड को ऑन ऑफ करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। जीरो वोल्ट वाले पे आप स्विच लगाएंगे, क्योंकि बारह वोल्ट या तीन वोल्ट पे आप स्विच लगा नहीं सकते हैं, क्योंकि अलग अलग वोल्टेज हो गए। यहाँ पे जीरो पे आप लगा सकते हैं। या फिर एक काम ऐसा है, और दूसरा काम इस सभी को हटा के, इसको हटा के ये वाली सप्लाई आपने लेनी है। ये वाली सप्लाई आपने जब लेनी है, इस पर आप इस तरीके से इसको कनेक्ट करेंगे और इसको कनेक्ट करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर आप वहाँ से जो 12 वोल्ट बन रहा है डायरेक्ट यहाँ पे दे देंगे फटाफट से दो वायर की मदद से। यहाँ पर देखिए दो वायर हमने ले ली है, इसको हमने लगाना लगा लेना है 12 वोल्ट पे और इसको लगा लेना है ज़ीरो पे, इधर बीएमएस के ज़ीरो पे। बीएमएस लेना ही पड़ेगा इसके लिए, क्योंकि बीएमएस से आपकी ये बैटरी चार्ज होंगी, ठीक है, ये बैटरी चार्ज होंगी। बीएमएस नहीं लगाएंगे तो आपने इन बैटरीज को अलग मेथड से, किसी और मेथड से चार्ज करना पड़ेगा, इसलिए बीएमएस चार्ज करने के लिए ज़रूरी है। बस एक टाइम आपने ख़रीदना, वन, वन टाइम का इन्वेस्टमेंट है। अब इसके जो है माइनस में इसको हम जोड़ लेंगे, यानी ये रहा माइनस का, ये रहा माइनस का और ये रहा हमारे प्लस का। इसको हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे और हमारा कार्ड ये चल पड़ेगा, चल पड़ा। अब हमें यहाँ पर तीन वोल्टेज मिलेंगी। ये जो हमारा जो सप्लाई है ना, ये तीन वोल्ट बनाता है, यानी कि ये अलग अलग ती, तीन प्रकार की वोल्ट बनाता है। बाईस वोल्ट भी बनाता है ये, मैं आपको दिखाता हूँ, ये बाईस वोल्ट भी बनाता है। ये आप देखिए, इसको हम रखते हैं ग्राउंड पे, यानी कि चलिए इधर से हम ग्राउंड पे इसको रख लेते हैं और यहाँ आप मल्टीमीटर पे देखिए अलग अलग वोल्ट बनाता है। इसको हम ग्राउंड पे रखते हैं और ये बना रहा हमारा तीन वोल्ट, ये बना रहा हमारा, देखिए यहाँ पर देखिए ये हमारा बाईस वोल्ट बना रहा है और ये बना रहा है हमारा बारह वोल्ट। मतलब अभी बैटरी फुल नहीं है तो दस वोल्ट दिखाएगा, लेकिन यहाँ पर ये बाईस वोल्ट दिखाएगा क्योंकि ये बाईस वोल्ट भी बनाता है ये सप्लाई, ये वाली सप्लाई। इसमें बूस्टर यहाँ पर लगे हुए हैं दो आईसी, ठीक है। तो अगर आपको बाईस वोल्ट भी चाहिए तो इस सप्लाई को लगाना पड़ेगा, नहीं चाहिए तो आप यहाँ से एक 4.2 वाले से उठा के यहाँ पर दे दीजिए, जैसे आपको कुछ देर पहले मैंने अलग से इस कनेक्टर के थ्रू बताया था। इस कनेक्टर में ना आ, ये देखिए, इसको हटा देता हूँ अभी मैं। ये जो कनेक्टर है इस तरीके से आप जो हमारी सप्लाई में कनेक्टर आता है ऐसे इसको लगाएंगे और इधर की तीन वायर आपने आपने वो करनी है, इधर की तीन वायर, इसमें आपने ये बारह वोल्ट दे देना है, यहाँ से बारह वोल्ट इधर पे जोड़ लेना है और इसको आपने बीच वाली को ग्राउंड से जोड़ लेना है, यानी कि जीरो से जोड़ लेना है, और इस वाली को आपने इधर वाली, इधर वाली आपने यहाँ पर 4.2 से जोड़ लेना है। आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप बाईस वोल्ट भी चाहते हैं कभी कभी ना कुछ कुछ चैनल हमारे बाईस वोल्ट से भी चलते हैं, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल वाले हैं ना, तो वैसे बारह वोल्ट से भी चल जाते हैं, लेकिन बारह वोल्ट से एक और देके आप यहाँ पर बाईस वोल्ट वाले पॉइंट में दे सकते हैं, लेकिन अगर ये लेंगे तो बेहतर तरीके से आपको चैनल मिल जाएंगे। तो ये काम आप कर लेना। बाकी मैंने आपको इस सेटअप बॉक्स दिखा दिया। इस setup box में इस तरीके से कुछ सॉकेट सॉकेट वगैरह लगा के इसको चार्जिंग वाला बना सकते हैं। ऐसे आप सॉकेट लगाएंगे, इसमें जो प्लस माइनस आएगा यहाँ पर प्लस माइनस में जोड़ के प्लस माइनस में जोड़ के आप यहाँ पर इसको इसके थ्रू बैटरी को आप चार्ज कर सकते हैं। तो ऐसे मैंने आपको बता दिया। अगर आप एक बार इसको लगा लेंगे ना तो परमानेंट आपका ये और ख़राब भी नहीं होता आसानी से ना। जो भी जो भी चीज़ हमारी प्योर बारह वोल्ट से चलती है ना वो ख़राब बहुत कम होती है। जैसे आपने देखा होगा इन सप्लाई में जो है, इनमें जो सप्लाई लगती है वो ज़्यादातर हमारी एसी से ऑपरेट होती है, तो वो ज़्यादातर उसमें प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती हैं। बाकी आपको मैंने यहाँ पर लाइव दिखा दिया किस तरीके से इसकी वायरिंग करते हैं। अगर आपने बिना स्किप किए वीडियो देखा होगा तो बहुत ही आसान तरीके से सीखा। अगर कुछ भी नहीं सीखा हो, बारह वोल्ट की बैटरी बनाना और बीएमएस से कनेक्ट करना आपने तो सीख ही लिया होगा। बाकी आप इस वीडियो के लिए लाइक और कमेंट कर लीजिएगा। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं वो ज़रूर बताना। कि इसमें कोई भी कमी आपको सीखने में रह गई हो तो कमेंट कर देना। मैं हो सकता है एक विस्तृत वीडियो बनाऊं जो एक डेढ़ घंटे की रहेगी, उसमें आपको टोटली सिखा दूंगा। Take care.